नमस्ते मेरे पहरे दोस्तों कैसे हो सबाप आशा है कि बहुत बढ़िया होंगे मेरी तोड़ी सी तब्रेट ठीक नहीं है बट काम तो काम होता है काम को तो पहले किया जाना चाहिए है ना तो आज का कंप्लेट करना है तो आज जो है एक्जोटिक मिक्स फ्रेश फ्रूट केक का ओडर है और आज जो डिजाइन है ना फ्रेंड्स यह मैं फर्स टाइम एक्चली बना रही हूँ कस्टमर की दिमांड थी कस्टमर ने फोटो भेजा था कि उनको पेंटिंग पैलेट नाइफ केक चाहिए ठीक है जो पैलेट किया देखते हैं आप लोगों को कैसे लगता है यह वन केजी का केक बनने जा रहा है और यह जो मेरा स्पॉंज है यह टोटली स्क्राइट से बनाया हुआ है जिसके मेरी पेड वरक्शॉप है तो मैं प्रिमिक्स से भी बनाती हूँ बट वो भी प्रिमिक्स मेरे पेड क्ला कि इसके मेरे गर के बने हूए हैं वतल्रेंद को कहां है और देखतेव देख जाओ ओर चीजर है मैं क्या कर रहा हूँ मैं अगरे देखेंट कपन गरकर लाघ रखनी सना मीक्सेय को कांव में। fruit crush का यूज़ करके आप layering दीजे इतना amazing लगता है ये cake तो देखे मैंने क्या किया सबसे पहले sponge को हलका सा soak किया उसके ओपर blueberry crush डाला दिन cream cake thin layer लगाई उसके ओपर मैंने strawberry crush डाला है और ये mixed fruit जिसमें mango, apple, देन थोड़ी कीवी है pineapple है, cane pineapple जो घर में ही मैंने बनाया है boil करके देन इसमें grapes है, black currant है और dragon fruit है, pink वाला, सो काफी सारे fruits है उसमें और एक layer वो fruit की अच्छी से बन गई, जिससे की cake की बहुत बढ़िया height आती है, देन टॉप वाला जो layer था, उसे हमने middle में डाल दिया जो हलका सा डोमशे पाता है, तो यहाँ पे हम इस तरीके से करते हैं middle में डाल देते हैं, तो proper round में circle में हमारा cake बनेगा अब देखिए, अब मैं डाल रही हूँ, यहाँ पे orange crush orange crush भी मेरा घर पे मना हुआ है मेरे जैसे crush खतम होते जाते हैं, मैं छोटी-छोटी bottles में crush बनाती हूँ, और आप मानोगे ने friends बहुत ही बढ़िया बनते हैं, हमारे homemade crush squash sherbet syrup, ओके, तो इसकी भी मेरी paid workshop है अगर आपको commercial है जाना है, तो sale भी आप definitely कर सकते हो then यहाँ पर एक again मैंने cream की thin layer लगाई है friends देखो, fresh fruit का cake का order है तो आप बिल्कुल भी fresh fruit ही use करो ठीक है, आप जो market वाले वो डिब्बे में मिलते हैं बिल्कुल भी मत use करो, क्योंकि cake तो वो cooked होते हैं उसका taste भी बहुत ही different लगता है तो यह सबसे best तरीका है, क्योंकि देखो, हमें taste देना है customer को है न, taste सबसे ज़्यादा मायने रखता है और finally top में मैंने यहाँ पर pineapple crush लगाया है तो इस तरीके से आपने देखा होगा 3-4 मैंने crush, fruit crush यूज़ किये है और mixed fruits यूज़ किये है, fresh fruit then finally यहाँ पर इस तरीके से crumb coat करके मैं cake को रखोंगी, कम से कम, आदे से पौन घंटे के लिए जितना resting time देते हैं, उतना अच्छा है क्योंकि final finishing करने से पहले crumb coat करना बहुत ज़रूरी है ताकि final finishing में कोई दिक्कत ना है चाहे beginner सो, professional हो, जो भी है यह चोटी चोटी tips, tricks आपको बहुत काम आएगी, friends, जो मैं बताती हूँ और मुझे पता है, काफी लोग मुझे messages करते हैं कि मेरा जो cake बनाने का तरीका है उससे आप काफी कुछ सीख रहे हो तो उसके लिए मैं तो thank you बोलती हूँ कि आप लोग follow करते हो और मुझे भी अच्छा लगता है कुछ सीख पा रहे हो, यह मेरे लिए बहुत बड़ी बात है मैं आपके लिए ऐसी ही अच्छे अच्छी वीडियो लेते आऊंगी तो आप भी एक like करना ना भूले शेयर करना ना भूले फ्रेंड्स ओके तो finally यहाँ पे उनको off white color में cake चाहिए था तो यहाँ पे मैंने क्या किया ना फ्रेंड्स जो gold color आता है gold jail color उसका बिलकुल half drop डालना है ठीक है जिससे की उसका color जो है cream का color हलका सा डल हो तो यहाँ पे इस तरीके से मैने final finishing कर रही हूँ मैने काफी सारी मेरे cake की videos है वहाँ पे भी आप देख सकते हो कि मैं किस तरीके से cake की finishing करती हूँ और finally यहाँ पे जो है मैं brush की सहाईता से इस तरीके से lines, fine lines बना रही हूँ यह जो brush है आप मैं cake के लिए ही use करती हूँ, oil brush करने के लिए नहीं और यह देखे, finally यहाँ पे इस तरीके से knife आपको मिल जाएंगे, okay, और इसके लिए जो cream लगती है, यह soft cream चाहिए, अगर इस तरीके का painting बनाना है, तो आपको soft cream लगेगा, यहाँ पे मैं grey color का use कर रही तो वो हो गया मेरा grey color, और अगर dark करना है, तो थोड़ा सा और डालिए, तो इस तरीके से आपको use करना है, यह butter cream art वाले knife, but मैं butter cream का use नहीं कर रही हूँ, simply non dairy whipping cream का use करके मैं बना रही हूँ, और result मुझे बहुत अच्छा लगा, यह finally देखे, मैं एक बता रही हूँ again, इस तरीके से आपको soft cream चाहिए, इस तरीके से आपको knife पे लीजे, और अराम से design बनाईएगा, ठीक है, तो आपको practice हो जाएगी, मैंने भी first time ही बनाया है, बट मुझे तो अच्छा लगा, बट customer को भी main बाद बहुत अच्छा लगा, आपको कैसे लगा comment में जरूर बताना, औ ग्रीन कलर जो है, वो leaf green मैंने यूज करिया है, जो navy blue यूज किया है, तो shades में मैंने इस तरीके से बनाया है, ये cake, finally मेरे पास जो golden कलर की यहाँ पे, मैंने इस तरह की से लगा दिया है, ओकी जैसे silver वरक होता है, वैसे ही golden वरक भी मिलता है, ओके, bye friends,